राजस्थान की dhai wali mirchi बहुत ही फेमस है और कई आजकल काफ़ी trending में भी चल रही है। तो मैंने भी अपने घर पे आज यही रेसिपी बनाई थी जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो इसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखिएगा और like share कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। काफ़ी अच्छी और काफ़ी मज़ेदार बनी थी, बिल्कुल घर के रखे सामानों से और इतनी मज़ेदार सी राजस्थान की मिर्ची वाली रेसिपी तो ज़रूर देखिए और मेरे साथ बने रहिए। तो चलिए देखते हैं आगे किस तरह से मैंने इस रेसिपी को तैयार किया है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। राधे राधे दोस्तों, नमस्कार। Babita'S Kitchen में एक बार फिर से आप सबका स्वागत है। आज की रेसिपी है राजस्थान की फेमस dhai wali mirchi. कभी-कभी होता है कि हमारा सब्जी खान बनाने का मन नहीं करता, खाने का मन नहीं करता, कुछ अलग सा खाना है, तो ये रेसिपी एकदम परफेक्ट है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं किस तरह से हमने बनाई है। Rajasthani dhai wali mirchi बनाने के लिए मैंने यहाँ आधा किलो मिर्ची लिए हैं, ये चार वाली मोटी मिर्ची है, नमक, धनिया पाउडर, हरी मिर्ची, लाल मिर्ची और हल्दी और एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच जीरा, थोड़ी सी हींग और दो बड़े चम्मच दही। यहाँ मैंने सबसे पहले मिर्चों को अच्छी तरह धो लिया है और उसको बिल्कुल सुखा दिया था। फिर भी मैं इसे एक टॉवल से, ड्राई टॉवल से अच्छी तरह पोंछूँगी एक एक मिर्चों को, ताकि इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर ना हो और बिल्कुल पानी ना हो। अच्छी तरह से इसे साफ़ कर लेंगे। यहाँ देख सकते हैं टॉवल को रगड़ के कर रहा है। फ्रेंड्स, आपका सपोर्ट काफ़ी अच्छा मिल रहा है, ऐसी बनाए रखिए और प्लीज़ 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 मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए, वीडियो को पूरा देखा करें। आप वीडियो देखते हैं और एक अच्छा सा कमेंट्स भी करिए। अगर आपको रेसिपी अच्छी लग रही है और अच्छी नहीं लग रही तो डिसलाइक कीजिए, बट कुछ करिए ज़रूर। वीडियो को पूरा देखेंगे तभी समझ आएगी किस तरह से फटाफट से हमने रेसिपी बनाई है और बिल्कुल ये राजस्थान के जैसे ही टेस्ट बनेगी। सब्जियां खा खा के बच्चे भी कभी बोर हो जाते हैं, तो ये एकदम मज़ेदार सी न्यू रेसिपी है। ये देखिए मैंने सारी की सारी मिर्चें एकदम साफ़ कर लिए हैं, सुखा ली हैं और बिल्कुल भी इसके अंदर मॉइस्चर भी नहीं है। अब हम सबसे पहले इसके डंठे हटा देंगे और इसको बीच में से दो हिस्सों में कट कर लेंगे। ये अचार वाली मिर्चें लाई हूँ मैं, बड़ी बड़ी जो होती हैं, बहुत ही बन, अच्छी बनती है क्योंकि ये ज़्यादा फीकी नहीं होती। एक मोटी वाली होती है वो फीकी फीकी होती हैं, पर हम ये वाली लेंगे। इसमें थोड़ी सी तीखी मिर्ची ज़्यादा अच्छी लगती है और इसके बीज भी बिल्कुल नहीं निकालेंगे। हर ये देखिए बीजों के समिति से लेंगे और ऐसे इसके दो हिस्से कर लेंगे, दो हिस्सों में से डिवाइड कर लेंगे हम सारी की सारी। देख सकते हैं आप।
और फ्रेंड्स, आप पूरी रेसिपी देखेंगे तभी समझ आएगी और कुछ भी स्किप ना कीजिएगा। इस तरह से हमने इसको काट लिया है। हमारी सारी कट गई है। चलिए अब आगे की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले तवे पे मैंने जीरा और सौंफ दोनों को डाल दिया है और इसको ड्राई हम रोस्ट करेंगे। और याद रखिएगा फ्रेंड्स, इसे बिल्कुल स्लो गैस पे करना है। हमें इसमें अच्छी सी खुशबू लानी है, जलाना नहीं है और अच्छी तरह कुरकुरा करना है ताकि इसके, इसके अंदर जो थोड़ा सा मॉइस्चर होता है वो ख़त्म हो जाए। इसलिए इसे कंटिन्यू चलाते हुए हम भून लेंगे। यहाँ सिर्फ एक से दो मिनट लगेगा, भुन गया है। और देखिए कलर भी अच्छा आ गया है और बस का कलर बिल्कुल चेंज नहीं हुआ, खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। अब दूसरी तरफ हमने एक कढ़ाई के अंदर दो बड़े चम्मच मैंने ऑयल डाल लिया है। इतना ऑयल गर्म हो रहा है, इतने मैं इसको कूट लूँगी। जीरा और अजवाइन को अच्छी तरह कूट लूँगी। ये देख सकते हैं आप, कूट लिया है। ये दो चम्मच हो गया, एक चम्मच मैंने सौंफ लिया था, एक चम्मच जीरा लिया था। और यहाँ मेरा ऑयल भी अच्छी तरह गर्म हो गया है, क्योंकि मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया था तो मस्टर्ड ऑयल अच्छी तरह गर्म करके इसमें डालना चाहिए, नहीं तो महक आती है ऑयल की। अब मैंने इसके अंदर सारी मिर्चें डाल दी हैं और इसको चलाते रहूँगी मिर्चों को, और इसको थोड़ा सा भूनेंगे मिर्चों को इस घी के अंदर भून के इसके साथ ही हम इसके नमक ऐड कर लेंगे। नमक आप स्वाद के अनुसार ले लीजिएगा। यहाँ मैंने आधी छोटी चम्मच लिया है और इसे ढक के दो मिनट बिल्कुल स्लो गैस पे पकने देंगे। इतने ये पक रहे हैं, देखिए गैस की फ्लेम बिल्कुल स्लो ही है। आगे की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ मेरा धनिया कुटा हुआ था, इसलिए मैंने इसे ले ही लिया। अगर आपके यहाँ कुटा हुआ धनिया नहीं है तो इसको आप साबुत धनिया को भून के से भी इसके जीरा और अजवाइन के साथ कूट लीजिएगा। अब इसमें आधी चम्मच लाल मिर्ची और आधी चम्मच हल्दी पाउडर डाला है और दो ए वन पिंच डाली थी मैंने हींग। सब चीज़ अलग कर ली है। एक अलग से बर्तन में दही को अच्छी तरह फेंट के डाल लिया है। उसके अंदर ये सारे मसाले, नमक तो हम ऑलरेडी डाल चुके हैं, मिर्ची, हल्दी, धनिया, सौंफ और जीरा सबका पाउडर इसके साथ मिक्स कर लेंगे और दही को अच्छी तरह और फेंट लेंगे। जितना अच्छा दही फटे फेंटा होगा उतना ही अच्छा इसमें मिर्ची में मिक्स होगा और फ्लेवर भी अच्छा आएगा, पता नहीं चलेगा कि इसमें मिर्चें हैं और ये दही थी। और यहाँ देखिए मिर्ची हमारी अच्छी तरह हो गई है, सॉफ्ट हो गई हैं। अब हम इस टाइम पे गैस की फ्लेम को लो ही रखेंगे, बिल्कुल हाई नहीं करेंगे। लो फ्लेम पे ही हम ये अपना दही में जो पेस्ट बनाया हमने मसाला और दही का, वो हम ऐड कर लेंगे।
अच्छी तरह से सारा मसाला इसके अंदर ऐड कर लेंगे और फिर हम इसको चलाएंगे। और फ्रेंड्स, दही डाल, स्लो गैस पे डालिएगा नहीं तो दही फट जाती है, इसलिए स्लो गैस पे डालेंगे और डालने के बाद कंटिन्यूसली इसे चलाएंगे, बिल्कुल रोकेंगे नहीं। और इसको हम चलाते हुए दही के साथ मसालों को अच्छी तरह भूनेंगे जब तक कि इसमें ऊपर से ऑयल रिलीज़ नहीं हो जाता। भूनते रहेंगे और देखेंगे आपकी एक से दो मिनट अच्छी तरह भूनने के बाद इसमें तेल रिलीज़ होने लग जाएगा और मसाले में खुशबू सी आने लग जाती है, भुनने की खुशबू आने लगेगी। और फ्रेंड्स, जो हमने जीरा और सौंफ को भून के डाला था उसकी फ्लेवर बहुत ही अच्छी आ रही है, खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है और फ्लेवर भी काफ़ी अच्छा आएगा। तो उसको सूखा ना डालेंगे, सीधा भून के ही डालेंगे। और ये देखिए ऊपर इसका ऑयल रिलीज़ होने लग गया है। अब हम इसको बिल्कुल स्लो गैस पे ढक के पकाएंगे। जिसका एक्स्ट्रा पानी होगा वो बिल्कुल रिलीज़ हो जाएगा जब तक हम इसे पकाएंगे। और इसे पकाने में फ्रेंड्स सिर्फ एक से दो मिनट ही लगेगा। और ये देखिए पानी बिल्कुल रिलीज़ हो चुका है, दही बिल्कुल ख़त्म हो गया है और मसाला बिल्कुल पक चुका है। ये देखिए अब गैस की फ्लेम कर देंगे ऑफ और ऊपर से डालेंगे इसमें हम थोड़ा सा हरा धनिया। ये भी काफ़ी अच्छा खुशबू देता है इसमें और टेस्ट में भी अच्छा लगता है। अभी गैस ऑफ करके उतार लिया है हमने और इसको मैं सर्विस कर, सर्व करने के लिए एकदम रेडी है। इसे सर्विस बाउल में डाल के सर्व कर रही हूँ। और गरम-गरम पराठों के साथ, चपाती के साथ आप इसे खा लीजिए। इसे आप बना के स्टोर करके रख लीजिए। जब भी आप कुछ सब्जी लेते हैं, दाल बनाते हैं तो उसके साथ ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छी लगती है और खाने का स्वाद भी काफ़ी अच्छा बढ़ा देती है। ये देखिए ये मैंने निकाल ली है, सारी बन गई मेरी। और वीडियो को अच्छी लगी है तो फटाफट से लाइक कीजिए, थोड़ा सा धनिया डाल के इसे सर्व कर देंगे और गरम-गरम परांठों के साथ, रोटी के साथ खा के एंजॉय करेंगे। और देखिए कितनी अच्छी सी सॉफ्ट हो गई है, मसाला सब पे लग गया है। वीडियो अच्छी लगे तो like share कमेंट कीजिए, चैनल पर नए हैं तो subscribe कीजिए। Thank you for Watching, Milte hai next video में, बाय। अपना ध्यान रखिए, राधे।